तो फ्रेंड्स हम बात करेंगे एचसीएल टेक क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के बारे में। HCL TECHNOLOGY का मुनाफा तीसरे तिमाही में तेरह एक तेरह दशमलव छः छः परसेंट घट दस रुपये प्रति शेयर से डिविडेंड का भी ऐलान किया। HCL TECHNOLOGY ने बताया कि उसकी आय दिसंबर 2021 को समापन तिमाही में पंद्रह दशमलव सात प्रतिशत से बढ़कर बाईस हज़ार तीन सौ इकतीस करोड़ रुपये रही। HCL TECHNOLOGY क्वार्टर थ्री दिग्गज आईटी कंपनी HCL TECHNOLOGY ने चालू वित्त वर्ष तीसरे तिमाही के नतीजों का ऐलान किया है। कंपनी ने तीसरे तिमाही का नेट प्रॉफिट तेरह दशमलव छः फीसदी से घटाकर तीन हज़ार चार सौ बयालीस करोड़ रुपये कर दिया है, जबकि पिछले साल की समापन अवधि में यह तीन हज़ार नौ सौ बयासी करोड़ रुपये था। HCL TECHNOLOGY ने शुक्रवार को शेयर बाजार में दी गई जानकारी से बताया कि उसने आय दिसंबर 2021 के समापन तिमाही में पंद्रह दशमलव सात प्रतिशत बढ़कर बाईस बाईस हज़ार तीन सौ इकतीस करोड़ रुपए पर रही थी। एक सालों में पहले इसी तिमाही में यह उन्नीस हज़ार तीन सौ दो करोड़ रुपए थी। कंपनी के प्रदर्शन के बारे में बात करते हुए HCL TECHNOLOGY ने सीईओ और एमडी विजय कर्मा ने कहा कि तीसरे तिमाही में स्ट्रांग रेवेन्यू ग्रोथ, लगातार मार्जिन परफॉर्मेंस और बुकिंग व पाइपलाइन में लगातार मूवमेंट के साथ शानदार रही है, जो कि बाजार में कंपनी की मजबूती को दिखाती है। इसके साथ ही कंपनी ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए राजस्व राजस्व में वृद्धि के डबल डिजिट में रहने के अनुमान को बरकरार रखा है। टेक्नोलॉजी ने दिसंबर तिमाही में कुल दो सौ तेरह दशमलव पाँच करोड़ डॉलर के वैल्यूज़ का कंसेंट हासिल किया और यह साल आधार पर चौंसठ परसेंट तक की वृद्धि हुई। एचसीएल ने तीसरे तिमाही के लिए प्रति शेयर दस रुपये का अंतरिम डिविडेंड देने का भी ऐलान किया है और शुक्रवार को एचसीएल के शेयर ने जीरो दशमलव बत्तीस की गिरावट के साथ तेरह सौ तीस रुपये के भाव पर बंद हुआ था। तो ये एक अपडेट आ रही है HCL TECHNOLOGY के शेयर होल्डर्स के लिए।